दोस्तों स्वागत है आपका CSEWhy के इस नए यूट्यूब वीडियो में, जहां पर हम 2023 में हम ये चेक करने वाले हैं कि जो PYQs आए हैं उनका रिसोर्स क्या है, कितने क्वेश्चंस एनसीईआरटी से आए, कितने क्वेश्चन करंट अफेयर से आए, कितने क्वेश्चंस आप आमतौर पर स्टैटिक बुक से सॉल्व कर सकते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंटली कितने क्वेश्चंस PYQs बेस्ड हैं। इसको हम बहुत जल्दी से आगे बढ़ेंगे। एक सवाल आया था धन्य कताका के बारे में। अब इसका जो रिसोर्स हमें मिला वो था themes in Indian history part one chapter two history में। डायरेक्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर ये मार्क मैप में मिल जाएगा। यहाँ से आप ये सीखिए कि अगली बार जितने भी हिस्ट्री के आप मैप्स रिवाइज करने जाएंगे एक एक जगह को ध्यान से पढ़ो और खासकर जो यूनिक पोर्ट्स हैं, जो यूनिक प्लेसेस आपको वहां पर दिखते हैं उनके बारे में जरूर जानो। जैसे ये भरूकछा है, लेकिन असल में आज में ये भरूच है। इसी तरीके से आप बाकी सब चीज़ों को भी देख सकते हैं, मथुरा, कन्नौज, श्रावस्ती, वाराणसी, कौशाम्बी, विदिशा, वैशाली, पाटलिपुत्र, राजगीर, जो भी इसमें आपको देखने को मिलेंगे। आगे बढ़िए। With reference to ancient India consider the following statements. Stupa के ऊपर क्वेश्चन है और स्तूपा के ऊपर क्वेश्चन दो जगह से आपको रिसोर्स मिलेगा, करंट अफेयर्स और PYQs। वोटिव स्तूपास जो हैं ये एएसआई ने इस एग्जाम के आसपास ही सराय टीला में ढूंढे थे, नालंदा महावीर के आसपास। और साथ ही साथ आपके लिए जानना ज़रूरी है कि 2021 और 22 में ऑलरेडी स्तूपा पर क्वेश्चंस आ चुके हैं। इन क्वेश्चंस को भी अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो कुछ ज़्यादा मुश्किल इनमें नहीं रहेगा। इनके सॉल्यूशंस जो हैं वो आप आसानी से ढूंढ सकते हैं जाकर मेरे Telegram पर कि इनका सही आंसर कौन सा है। यहाँ पर हम सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं रिसोर्स। साथ ही साथ ये दो मैप्स आपको आसानी से मिल जाएंगे। ये जो पीडीएफ है ये भी आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक से Telegram पर मिल जाएगा। ये स्तूपास के मैप्स हैं, ये आपको वहीं पर मिलेंगे। अगला सवाल था यार कोरकई, पुमफुहार और मुशीरी, इन सभी के बारे में ये हैं क्या? अगेन तमिलनाडु हिस्ट्री में इसका सवाल था और अगर वो भी नहीं आपने पढ़ा है तो इलेवेंथ की फाइन आर्ट्स में पुमपुहार डायरेक्टली मेंशन्ड है, तो आपके लिए ये आसान हो जाता है। पेज 149 ऑफ तमिलनाडु हिस्ट्री में कोरकोई का मेंशन है, which is again a port town, और मुजरिस ये कहीं ना कहीं गल्फ से केरल के जरिए कनेक्ट करता था। 2023 में एक PYQ पूछा गया संगम पोएम्स के बारे में। 22 में एक संगम लिटरेचर पे क्वेश्चन था। तो कहीं ना कहीं जब आप संगम के अराउंड देखेंगे तो जो 22 वाले से था वहां से आपको ये सीखना था। अब ये समझिए, ये PYQ का क्वेश्चन आ गया। इससे पहले अभी हम क्वेश्चन नंबर 4 पे हैं, दो क्वेश्चंस PYQ से आ चुके हैं। तो संगम के जितने भी क्वेश्चंस हैं 22 में आपको ये सीखना था कि ये कहीं ना कहीं सोसाइटी के बारे में आंसर्स पे बात होती है। बस इतनी समझ के बेसिस पे आप इसका आंसर कर सकते थे। अब क्योंकि सोसाइटी पे बात है तो इसका आंसर ये बनता है, आप इसको जाकर मेरे Telegram से भी ले सकते हैं PYQs के उसमें। ये क्वेश्चन थोड़ा मुश्किल था। इसमें ये बात की गई थी कि जितनी भी डायनेस्टीज़ हैं इनको आप किंगडम्स जो हैं इन्होंने किन्होंने एट सेंचुरी एडी में बनाए थे, यानी कि जितने भी ये किंगडम्स हैं इसमें से कौन से हैं जो एट सेंचुरी एडी में बने थे? होयसला, गाहदवाला, ककतिया, यादव। ये बहुत मुश्किल होता है कि आप इस तरीके का कोई भी अरेंजमेंट एकदम से सोच पाएँ।
इसका सॉल्यूशन है, इसका कोई रिसोर्स नहीं है क्योंकि एनसीईआरटी में आपको टाइम टाइम पे मिल जाएंगे। सॉल्यूशन ये है कि एक ए फोर साइज शीट लो, उसको लैंडस्केप मोड में करो, लेफ्ट साइड से बनाना शुरू करो, यहाँ पर डायनेस्टी का नाम लिखो, उसके नेम ऑफ डायनेस्टी, फाउंडर और फेमस किंग्स, प्लेसेस और कैपिटल्स, ऐसे एक टेबल बना लो। और इसमें टाइम लाइंस के हिसाब से एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न जो भी आपको बनाना है सभी को एक साथ उसमें मेंशन कर लो and revise them again and again. जरूरत पड़े तो अपनी दीवार पे चिपका लो, रिवीजन आपकी बहुत आसान होगी और ऐसा सवाल हर साल एक ना एक जरूर आता है। आगे देखिए, ये एक चार कुछ इन्होंने लिटरेचर वर्क दिए जिसमें ऑथर से मैच करना था। ये बहुत ही मुश्किल क्वेश्चन है क्योंकि फैक्चुअल बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसके कुछ कुछ रिसोर्सेज हमें मिल जाएंगे। ये एक एनसीईआरटी बुक के उसमें, बट अगेन इसमें हमें एक या दो ही रिसोर्सेज मिल सकते हैं। आप उसके ज़रिए कम से कम दो ऑप्शंस यहाँ से एलिमिनेट कर सकते हैं। पर हाँ, एनसीईआरटीज में इसके सॉल्यूशन आपको ज़रूर मिलेंगे। आगे बढ़िए, souls are not only the property of animal plant life, Jainism का ये एक बेसिक कोर प्रिंसिपल है। जिसने भी PYQs करे, सातवें क्वेश्चन पे हम तीसरा PYQ बेस्ड है, ध्यान रखिए। चलिए आगे चलते हैं। विजयनगर एम्पायर का जो लार्ज डैम है वो तुंगभद्रा रिवर पर किसने बनाया? सतीश चंद्रा चैप्टर 9 पेज 116 पे साफ साफ लिखा है कि देवराय वन ने एक डैम बनाया था तुंगभद्रा के ऊपर ताकि वो कनाल सिटी में लेकर आएँ और जो पानी की कमी है उसे दूर करें। Answer already given to you. थोड़ा और आगे आएंगे तो who among the following rulers of medieval Gujarat surrendered Diu to Portuguese. ये भी स्पेक्ट्रम बेस्ड क्वेश्चन है, बड़ी आसानी से आपको इसका आंसर स्पेक्ट्रम में मिल जाएगा अगर आपने ध्यान से वो पढ़ी हो। दो तरीके हैं स्पेक्ट्रम के जिसपे मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन एक तरीका है कि आप एंड टू एंड वहीं पर अपने नोट्स लेने शुरू कर दें, किताब को एंड टू एंड पढ़ें और पेज पर ही नोट्स लेने शुरू कर दें। दूसरा तरीका है कि आप जो समरी पेजेस हैं उनका बेटर एफिशिएंट यूज़ करें। कैसे, वो मैं आगे समझाऊंगा आपको एक एक अलग सेपरेट वीडियो में। तब तक के लिए आप CSEWhy को सब्सक्राइब कर लीजिए। Again, which of the following acts, ये जितने भी एक्ट्स हैं ये ऑन प्रायोरिटी आपके टिप्स पे होने चाहिए, लेकिन प्रॉब्लम ये आती है कि ये याद रखना बहुत मुश्किल होता है किसमें क्या हुआ था। सिंपल सॉल्यूशन, टाइमलाइन बनाओ, एक ए फोर साइज शीट लो, ऊपर से नीचे आमने सामने, यहाँ पर नाम, यहाँ पर फीचर्स, कोई स्पेशल चीज़ें अगर आपको उसमें मेंशन करनी है, गवर्नर जनरल उस टाइम पे कौन थे, ये सारी चीज़ें। आपका काम बहुत ज़्यादा आसान होगा, समय बचेगा और सबसे ज़रूरी चीज़ प्लस टू मार्क्स मिलेंगे। जैसा मैंने कहा, ये पीडीएफ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मिल जाएगी, जहां पे जाके आप 15 year PYQ prelims analysis notes भी ले सकते हैं। In essence, what does due process of law mean? The principle of natural justice, procedure established by law. ये बहुत मुश्किल है इसको आंसर कर पाना। इसको आंसर करने का एक तरीका ज़रूर है, क्योंकि ये न्यूज़ में बहुत रहा था ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, तो एक क्यूरियस एस्पिरेंट की तरह आप अपनी एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज को बढ़ाइए। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आप जब भी अखबार पढ़ें, due process of the law, process established by the law, इन सबको गूगल करके पढ़ो, एक एक पेज इनके बारे में कहीं पे भी, एक just one liner, one phrase, one page आसानी से पढ़ो, आगे बढ़ जाओ, आपकी इंप्रूवमेंट बहुत स्ट्रांग होगी। पेरोल के ऊपर एक सवाल था, इसमें राम रहीम केस जो चल रहा है उसमें बहुत ज़्यादा पेरोल उनको मिल रहे थे और इसी वजह से ये न्यूज़ में था। This becomes current affairs based.
बारहवां सवाल, तीसरा या चौथा सवाल है जो करंट अफेयर्स बेस्ड है। ये सवाल मेरा फेवरेट सवाल है इस पूरे 2023 के पेपर का। क्यों? ये पूछता है कि कॉन्स्टिट्यूशन का चीफ पर्पस क्या है। PYQs में 2014 में, 20 में और 21 में सेम सवाल अलग अलग तरीके से पूछा जा सकता है। 21 में बोला कॉन्स्टिट्यूशन गवर्नमेंट का मतलब क्या है, जो लिमिट करे। Constitutional government by definition is limited government. Constitutional government is one which places effective restrictions on individual liberty in the interest of state authority. सही आंसर है। इस बात को ध्यान रखो। तेरहवां सवाल है, ये फिफ्थ है जो PYQ बेस्ड है। PYQs की इंपॉर्टेंस भाई आप समझ जाओ, तेरह में से फिफ्थ सवाल पे हम आ चुके हैं। आगे ये अमेंडमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, ये एम लक्ष्मीकांत में आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर नहीं करना चाहते तो एक सिंपल तरीका ये है कि एक और ए फोर साइज शीट लो, उसमें अपने नोट्स बना लो, जो जो मेन इंपॉर्टेंट आपको अमेंडमेंट एक्ट्स लगते हैं उनकी लिस्ट बना लो। नहीं बनाना चाहते तो किसी भी कोचिंग की वेबसाइट से ये लिस्ट मिल जाएगी, डाउनलोड करो, पीडीएफ अपने पास रखो, रिवाइज करो। ये भी बहुत ही आसान है। एनसीबीसी जो है 338B में कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, बाकी इन तीनों में से कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ नहीं है कोई भी। तो ये बेसिक फैक्ट्स हैं, करंट अफेयर्स में आपको मिल जाएंगे, नहीं तो एम लक्ष्मीकांत में तो हैं ही। ये एक क्वेश्चन था, अगर election of president is declared void by Supreme Court of India, acts जो हैं कुछ भी हैं, कुछ भी हैं, कुछ भी हैं, ये तीनों ही पॉलिटी के बेसिक फैक्ट्स हैं। अपने अपने चैप्टर में आपको प्रेसिडेंट चैप्टर में मेजरली ये आपको सभी मिल जाएंगे। लेकिन अब सवाल ये आता है कि इसको इतने ध्यान से पढ़ता कौन है? भाई सब पढ़ रहे हैं, जिसने एग्जाम क्लियर करना है वो ज़रूर पढ़ेगा, और अगर तू नहीं पढ़ रहा तो तेरा नुकसान है। बहुत सीधी सी बात है, रिवाइज करने जब जाएगा छोड़ दे पचास चीज़ें, बेसिक्स क्लियर रख, स्टैटिक बुक करनी है, लक्ष्मीकांत करनी है, स्पेक्ट्रम करनी है, एनसीईआरटीज करनी है, करंट अफेयर्स एकदम PYQs फोकस्ड करने हैं। अगर दिक्कत आती है तो मैंने एक सी ए वाई करके पिछले एक साल के पी वाई करंट अफेयर्स को सी ए वाई में कंपाइल किया है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये PYQ centric current affairs ही मैंने इसमें पिक किए हैं। इस वीडियो के सेकंड लिंक में जाकर आप उससे ले सकते हैं और कोड यूज़ कर लेना माई सी ए, बहुत ही आसानी से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। पार्लियामेंट के ऊपर चैप्टर है finance bill and money bill, ये भी PYQ बेस्ड है। कैसे? फाइनेंस बिल और मनी बिल पे इतने सारे सवाल आ चुके हैं कि मैंने अपने PYQ की जो नोट्स बनाए उसमें अलग से कॉलम बनाया जहां पर मैं सिर्फ फाइनेंस बिल और मनी बिल की बात कर रहा हूँ। लेकिन आपका काम ये है कि कमेंट करके बताओ मनी बिल और फाइनेंस बिल ये दोनों बिल्स का आर्टिकल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कौन सा है। दोबारा सुनो, मनी बिल और फाइनेंस बिल दोनों कौन से आर्टिकल्स में आते हैं। साथ ही साथ ये बताओ कि आर्टिकल 112 किस चीज़ को लेकर है। वीडियो पॉज करो, कमेंट करो, फिर आगे बढ़ना। अगला सवाल कम्युनिटी रिजर्व है। ये मुश्किल सवाल है क्योंकि इसमें ना चार अलग अलग चीज़ें आपको बता दी। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे एलिमिनेशन के जरिए जा सकते हैं, लेकिन ओनली टू ओनली थ्री ऑप्शंस में बहुत मुश्किल होता है। ऐसे सवालों को मैं ज़रूर कहूँगा कि आप इग्नोर कीजिए, लेकिन अगर आपने करंट अफेयर्स को ठीक से पढ़ा है, बहुत गहराई से इंट्रीकेसीज को देखा, समझा, सीखा है, तो आपके लिए आसान भी हो सकता है।
चलिए शेड्यूल एरियाज़ की बात है तो शेड्यूल्ड एरियाज़ का सीधा सीधा आपको रिसोर्स मिलेगा मेरे अपने ब्लॉग में, जहाँ पर आर्टिकल 244 पे मैंने बात करी। अगर ब्लॉग नहीं पढ़ा है मेरा आपने तो 244 आर्टिकल इन जनरल भी आपको कॉन्स्टिट्यूशन में पता होना चाहिए। लेकिन अगर दिक्कत आ रही है कि यार कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स याद नहीं होते, तो मैंने एक पूरा का पूरा एक मास्टर क्लास दिया है जिसमें सिर्फ ये एक्सप्लेन किया है कि आप 100 से ज़्यादा आर्टिकल्स को कैसे टिप्स और ट्रिक्स से बहुत आसानी से अपने टिप्स पे याद करोगे। इतना आसान कर दिया उसको कि निमोनिक्स याद करते ही, कोई नंबर बोलते ही आपके दिमाग में, तो ये मेरे साथ होना शुरू हो गया था। अगर मैं टीवी की वॉल्यूम ऊपर नीचे कर रहा हूँ, मान लीजिए मैं देख रहा हूँ कि वॉल्यूम 24, 25 है, तो मेरे दिमाग में चल रहा है 24 is this article, 25 is this article, article triple one is this, one one two is this, अलग अलग चीज़ों पे। गाड़ी की स्पीड देख के ये नंबर ध्यान आने लग जाते हैं, एसी का टेम्परेचर देख के ध्यान आने लग जाता है कि कौन सा आर्टिकल क्या है। इतना आसानी से मैं इसको आपको समझाने वाला हूं अपने इस मास्टर क्लास में। उसका भी लिंक, थर्ड लिंक है डिस्क्रिप्शन में। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक और सवाल है, आर्टिकल्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पे, इस पे बात बहुत ज़रूरी है। 335, 335, 16 4, आर्टिकल 16 बहुत ही आसान है। अगर आपने इक्वालिटी के आर्टिकल्स को याद करना है तो इसका निमोनिक है ई डाउट। ई से इक्वालिटी, डाउट जो है वो भी अलग से आपको पता ही होगा। डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, अपॉर्चुनिटीज़ इक्वल मिलेंगे, अनटचेबिलिटी खत्म करोगे और टाइटल्स अबॉलिश होंगे। ऐसे ऐसे निमोनिक्स बना के मैंने पूरा अच्छे से सिखाया है। इस पीडीएफ को लेकर आप अगर ट्वेंटियथ क्वेश्चन नंबर के सामने इस हाइपरलिंक पे क्लिक भी करेंगे तब भी आप जाकर ये 100 के 100 आर्टिकल्स को सीख सकते हैं। एक बार मैं खोल के दिखा देता हूँ। This makes your life very very easy. ये पूरा मैंने एक्सप्लेन किया कैसे आर्टिकल्स कहाँ से। सेकेंडली, आप ये 100 से ज़्यादा आर्टिकल्स की लिस्ट को फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हैं। मैंने अपने हाथ से खुद लिखी है, इस लिस्ट को डाउनलोड कीजिए। 4 पेजेस की लिस्ट है, अपनी दीवार पे चिपका लो, बार बार रिवाइज करो, रिकॉल वैल्यू बढ़ेगा, एग्जाम में नंबर ज़्यादा आएंगे। ठीक है जी, चलिए वापस चलते हैं। अगला है, this is a question about uranium के डिपॉजिट्स के बारे में, कैसे यूरेनियम डिपॉजिट्स वगैरह बनते हैं। कोई डायरेक्ट रिसोर्स नहीं है इसका, थोड़ी सी कॉमन सेंस है, थोड़ा सा करंट अफेयर्स बेस्ड है, क्योंकि यूरेनियम को लेकर ऑस्ट्रेलिया से हमारी कोई बातचीत चल रही है। ये मार्सुपियल्स का जो सवाल आया था ना यार, मार्सुपियल्स के सवाल में सिर्फ एक चीज़ पता होनी चाहिए कि मार्सुपियल होता क्या है। मार्सुपियल न्यूज़ में था, एक आर्टिकल में इंडियन एक्सप्रेस में भी था और द हिंदू में भी था, जहां पर सिर्फ एक फ़ोटो बनी हुई थी। अगर आपको पता है कि मार्सुपल, मार्सुपियल जो है वो एक कंगारू होता है, तो ये क्वेश्चन आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। लेकिन ये अवेयरनेस आपकी बढ़ेगी जब आप अखबार डेली कंसिस्टेंटली पढ़ रहे हो। अगर दिक्कत आती है कि पढ़ना क्या है, कौन से क्वेश्चंस पे ज़्यादा ध्यान, कौन से आर्टिकल्स पे ज़्यादा ध्यान देना है, किन किन कीवर्ड्स को नोट करना है, तो एक सिंपल सा तरीका है। मैं अपने Telegram पर डेली हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस दोनों से कीवर्ड्स, PRELIMS के लिए नोट्स, मेंस के लिए जो कोट्स हैं, कुछ भी स्टैटिस्टिक्स, रीडिंग रिकमेंडेशन सब आपको मैप करके बताता हूँ सिलेबस से, ताकि आपका काम समय बचे, थोड़ा आसान हो जाए। तो invasive special specialist species specialist group पे हम बात कर रहे हैं। ये एक न्यूज़ में था, हालांकि बहुत मुश्किल हो जाता है कि आप एग्जैक्टली इस तक पहुंच पाओ, और क्योंकि ये ऑर्गेनाइजेशंस को लेकर है और सभी ऑर्गेनाइजेशंस कहीं ना कहीं काम करती हैं स्पीशीज़ के अराउंड, तो it become slightly tough to deal with such questions. Civet, ये एक सवाल है जो जिसको देखकर स्पीशीज़ के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो जनरली एडवाइज्ड है कि एक जितना भी आपने स्पीशीज़ PYQs में आया हुआ है उनको लो, एक जगह इकट्ठा करो और वहीं से रिवाइज करना शुरू कर दो ताकि एक जगह आप उनको रिवाइज कर पाओ। अगर आप स्पीशीज़ का क्वेश्चन देखते हो और श्योर नहीं हो, मत मार्क करो, आगे बढ़ जाओ, ऐसे सवाल छोड़ने के लिए ही बने हैं। इस सवाल को देखें तो सिवेट न्यूज़ में था, 2020 से न्यूज़ में है, and as I said PYQ की अंडरस्टैंडिंग आपको हेल्प कर सकती है। कितने नॉक्टर्नल नॉन कितने नॉक्टर्नल हैं या फिर मोस्ट एक्टिव हैं आफ्टर सनसेट, ये इसे समझा दिया। जिसको नॉक्टर्नल का मतलब नहीं पता उसके लिए दिक्कत है। अगला सवाल आता है which of the following organisms perform waggle dance. ये भी न्यूज़ में था, मार्च 11 2023 का ये आर्टिकल है जिसमें इसको पूरे एक्सप्लेन किया गया था। ये आर्टिकल द हिंदू का है। करंट अफेयर्स फिर से आ गए। मशरूम्स को लेकर, मशरूम्स को लेकर तो यार आपके सामने पाँच छः आर्टिकल्स हैं, लेकिन इसको सॉल्व करना बहुत आसान है because some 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 use हुआ है, सभी के सभी कुछ ना कुछ तो मैच करते ही होंगे। आगे बढ़िए, स्क्विरल्स के बारे में एक ये था, आ, हिंदू में एक रिपोर्ट ज़रूर थी लेकिन ये सारी चीज़ें उसमें कवर नहीं है। ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप देखेंगे तो मूव ऑन कर जाइए, मार्क मत कीजिए जनरली। चलिए, which of the following is, ये एक ऐसा सवाल है कि भाई लकड़ी लेके कौन से वाला आसानी से होल और ट्री को साफ कर सकता है, आ, साफ कर सकता है, इंसेक्ट्स को निकाल सकता है। तो यार नेटफ्लिक्स की एक वीडियो आई थी जो लकीली मैंने देखी हुई थी, तो वहाँ पे ये क्वेश्चन को सॉल्व करना आसान हो जाता है। लेकिन ऐसे केसेस में एक बेहतर तरीका ये है कि आप हिंदी वाले ऑप्शंस पढ़ें वहाँ पे, क्योंकि हम आमतौर पर if if you are a Hindi speaker it helps you to check out which of the animals can this be, एक आइडिया लगाने में हेल्प मिलती है या एलिमिनेट करने में हेल्प मिलती है। इसके बाद हाइड्रोकार्बन्स पे बहुत सारे सवाल आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे। इसका सिंपल तरीका यहाँ पे मैंने लिख दिया है कि एक वन पेजर नोट बना लो हाइड्रोकार्बन्स के ऊपर, जिसमें कंपोनेंट्स क्या हैं, सब चीज़ें आसानी से आप कर पाएंगे। CAY जिसकी मैं बात कर रहा था, मंथली करंट अफेयर्स का कंपाइलेशन है, जून से नवंबर ऑलरेडी मैं रिलीज़ कर चुका हूँ। दिसंबर से अप्रैल, यानी कि दिसंबर 2023 से अप्रैल 2024 का भी जल्दी आने वाला है, आप ले लीजिए अभी तक आपने नहीं लिया हो तो। झेलम रिवर के ऊपर इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है रिवर और उनके अलग अलग चीज़ें। कंवर लेक जो है वो न्यूज़ में थी क्योंकि वहाँ पर बर्ड इकोसिस्टम की दिक्कत थी। तो ऐसी लेक्स आप जब भी कभी पढ़ें तो आपसे यहाँ से ये सीखना है कि आ, उन लेक्स की रिवर्स कौन सी हैं, किसकी वो मियांडर बनती हैं, क्या कुछ उसमें अलग अलग रिसोर्सेज हो सकते हैं। लेकिन झेलम के बारे में तो डायरेक्टली मेंशन था यहाँ पर, flows through Srinagar, Wular lake before entering Pakistan through deep narrow gorge, ये हम बात कर रहे हैं झेलम रिवर की। तो भाई अगर एनसीईआरटी ठीक से नहीं पढ़ रहे हो तो भगवान मालिक है, तुम्हारी मर्जी।
ये एक ऐसा सवाल था जो पोर्ट्स पे हम बात कर रहे हैं। मुंद्रा पोर्ट जो है वो ड्रग कैप्चर्स के लिए न्यूज़ में ज़रूर था। टफ क्वेश्चन है by the design of the question, क्योंकि यस मुंद्रा को आप याद रख सकते हो, लेकिन वाइजैग और कामराज के लिए कैसे करोगे? इसका सॉल्यूशन भी मैंने दिया हुआ है। मैंने एक पूरा का पूरा 19-20 मैप्स कंपाइल किए हैं जिसमें 14 से 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडिया के मैप हैं, 4 से 5 वर्ल्ड मैप्स हैं। मैंने खुद अपने आप से इनको बनाकर सभी एक्सप्लेन किया हुआ है और उसमें आप इसको सॉल्व कर सकते थे अगर आपने वो मैप्स देखे हुए हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप विजुअल नोट्स के नाम से उन मैप्स को भी ले सकते हैं। कुछ कुछ नाम है, आ, कुछ ट्रीज़ के नाम है असल में, जैक फ्रूट, महुआ, टीक वगैरह। कोई डायरेक्ट रिसोर्स नहीं है। एनसीईआरटी को ध्यान से पढ़ोगे तो विजुअल मेमोरी बन जाएगी और ये भी समझ आएगा फॉरेस्ट वाले चैप्टर्स में कि एग्जाम्पल्स जो दिए हुए हैं ना उनको ठीक से पढ़ना है। सिर्फ फॉरेस्ट का नहीं, सिर्फ रिवर्स का नहीं, बल्कि सभी वो चीज़ें जिनके बारे में ये बात हो रखी है। चलिए यार, ये एक सवाल था जिसमें इंडिया और चाइना के बारे में बात हुई थी। इस पर अभी कोई एग्जैक्ट आंसर नहीं है। ऑफिशियल की का भी हम लोग अभी वेट कर रहे हैं। अगला सवाल, ये भी सी लेवल के रेसेस पे है, लेकिन इसको अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आप सॉल्व भी कर सकते हो। एक्सटेंसिव मार्शलैंड की बात आई, वहीं पे रन ऑफ कच्छ है। 3 से 4 आर्टिकल्स इसके आ भी चुके थे। सॉल्ट मार्शेज, मार्शलैंड हिंदू में आ चुके हैं। तो जाना तू भी निकल सकता है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इल्मेनाइट और रिटाइल की। ये दोनों ही डायरेक्ट रिसोर्सेज नहीं मिलते। करंट अफेयर जो ध्यान से पढ़ रहा है उसको ये मिल सकता है। ऐसे सवाल भी आप छोड़कर आगे बढ़ सकते हो। ये वाला सवाल जो है, इस वाले सवाल में सबसे अच्छी बात यह है कि मैं ऑलरेडी ऐसा ही एक ये इन्फोग्राफिक जो काफ़ी वायरल हो रहा था Twitter पे, मैंने अपने Twitter पे शेयर किया था। इसके बेसिस पर जो भी CSEWhy को फॉलो करता है Twitter पर, जो कि आप यहाँ पर क्लिक करके कर सकते हैं, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी आपको मिल जाएगा। तो उनके लिए क्वेश्चन आसान हो गया था। कॉन्गो बेसिन को लेकर कौन है? तो यार मैं एक नया वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं आपको ये सिखाऊंगा कि आप अफ्रीका के जितने भी इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं उनकी ट्रिक्स क्या हैं उनको याद रखने की। वो वीडियो ज़रूर देखो। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो CSEWhy पर करो। वो वीडियो मैं ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुका हूँ, जल्द ही वो मेरे चैनल पे होगी अगर अभी तक नहीं आई है तो। तो इसमें सवाल था जो ये कॉन्गो बेसिन का क्या है, Cameroon, Nigeria, South Sudan, Uganda. अगर आपने रिवर्स और उसको ठीक से समझ लिया उस वीडियो को देखकर तो आपके लिए काम बहुत आसान हो जाएगा। Consider the following statements. Amarkantak hills, hills जो हैं, विंध्य और सह्याद्री से क्या कनेक्शन है, बीआरटी हिल्स के बारे में कुछ सवाल है, शेषाचलम हिल्स के बारे में है। एटलस आप कोई भी लेंगे ना, उसमें आपको एक इंडिया का मैप मिलता है, दो मैप्स मिलते हैं एक्चुअली, एक या दो जैसे भी हैं, आगे पीछे के मैप्स होते हैं। उनको अपनी दीवार पे चिपका लो और उनको कंसिस्टेंटली सोने के बाद या सोने से पहले <laughs> और उनको कंसिस्टेंटली सोने से पहले या जगने के बाद एक बार ज़रूर देखो, रिवाइज करो सारा कौन सी चीज़ कहाँ पर है, सिर्फ अपनी विजुअल मेमोरी डेवलप करो। चलिए, इंडिया के प्रोजेक्ट के बारे में कुछ कुछ सवाल हैं, ये सभी रेगुलरली न्यूज़ में हैं, तीनों सेपरेटली। क्या क्या हैं? ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है, डिब्रूगढ़ से सूरत, नहीं ये <laughs> थोड़ा गलत है, this is not the right answer to this. फिर एक ये ऐसा है जो थाईलैंड जा रहा है इंडिया के नॉर्थ ईस्ट से, फिर B C I M, Bangladesh, China, India, Myanmar, थोड़ा पुराना है ये, बट इसका भी आंसर गलत है, doesn't connect Varanasi to Kameng, ये ईस्ट में ही कहीं से शुरू होता है, ख़त्म होता है। अब आप एक नया पैटर्न देखोगे फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन से कि इकोनॉमी में जो क्वेश्चन है ना वो मृणाल सर के जो सिक्स पिलर्स हैं उनमें से हैं। सबसे अच्छी बात यह कि ये सिक्स पिलर्स जो हैं ये ईजी टू रिवाइज हैं। शुरू के दो पिलर्स मुश्किल लगते हैं क्योंकि उन्हें अगर आप एक बार पढ़ना शुरू करोगे तो बहुत हैवी हैं। लास्ट के चार बहुत आसानी से आप पढ़ सकते हो। एक टिप ये है कि थर्ड फोर्थ पिलर से पढ़ना शुरू करो या फिर उल्टा पढ़ना शुरू कर लो, आसान कर पाओगे। फर्स्ट और सेकंड पिलर्स में टाइम लगेगा लेकिन वैल्यू बहुत ज़्यादा है। इसी में दिखा दूंगा चार पांच सवाल तो डायरेक्टली मृणाल सर के उससे आपको मिल जाएंगे। चलिए, ये जो इन्विट्स की बात है ये इसी में थी। फिर हम बात करते हैं post pandemic recent past, central banks world wide had carried out interest rate hikes. बहुत बात चल रही है इस पर इंटरेस्ट रेट्स के अराउंड। आपको आसानी से ये पैंडमिक मैनेजमेंट में जब इन्फ्लेशन टारगेटिंग की बात होगी वहाँ पे आपने आसानी से पढ़ा भी होगा, नहीं पढ़ा है तो तैयारी छोड़ दो, कुछ और काम कर लो, बेसिक चीज़ है, नहीं समझ आई तो नहीं कर सकते। कार्बन मार्केट्स के ऊपर वॉज इन न्यूज़, ये देखिए मई अठारह दो हज़ार बाईस को। इसके बाद भी ये न्यूज़ में रहा है, ये तो सिर्फ एक आर्टिकल था जो अपफ्रंट मिल गया पहले ही गूगल सर्च में। इसके बाद स्टेरिलाइजेशन का क्या मतलब है भाई, डायरेक्ट इसका मेंशन है मृणाल सर के नोट्स में, ध्यान रखो। आसानी से आपको किसी भी फोटो कॉपी शॉप से वो मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो डाउनलोड कर लो, उसको प्रिंट करा लो। प्रिंट कराने में मुश्किल है क्योंकि छः पिलर्स हैं उसमें, अलग अलग छः किताबें, मतलब दो बुक्स हैं, वो मुश्किल बन जाती हैं, बड़ी काफ़ी हैवी बन जाती हैं। किसी फोटो कॉपी शॉप से आप उसको ले सकते हैं। Consider the following markets, government bond market, call money market, treasury bill market, stock market. इसमें भी कोई डायरेक्ट रिसोर्स नहीं हो सकता, ये एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है, इसलिए मैंने ये फ्लो चार्ट बना दिया है आपको एक्सप्लेन करने के लिए अपने PYQ Notes में। PYQ Notes कहाँ से मिलेंगे? P Y Q dot C S C Y dot com, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी आसानी से मिलने वाला है। स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड के बारे में ये डिस्क्रिप्ट कीवर्ड है, इसमें आपका कोई रिसोर्स की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ सवाल पढ़िए, आपको समझ आ जाएगा कि किसकी बात हो रही है। स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड, इस पर कहीं ना कहीं एक्सपेरिमेंट चल रहा था, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, but I think down south और फार ईस्ट, इंडिया के साउथ में या नॉर्थ ईस्ट में या ईस्ट में ये कॉन्सेप्ट पॉपुलर था, जिसके बेसिस पे ये सवाल आया होगा। फिर देखिए एमएसपी पे सीधा सवाल है यार, फार्मर बिल्स को लेकर एमएसपी पे बहुत बहस हुई, तो जाहिर सी बात है सवाल आना था। इंटरेस्टिंगली मृणाल सर के नोट्स में as it is by name ये चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। तीसरा या चौथा सवाल है जो डायरेक्टली मृणाल सर के इकोनॉमी नोट्स से है। कुछ मत करो इकोनॉमी के लिए, उनके नोट्स लो और उनको एंड टू एंड ध्यान से दो तीन बार पढ़ लो, रिवाइज कर लो, आपका काम बहुत ही अच्छा हो जाएगा ऐसे ऐसे नोट्स की वजह से। इसके बाद इंटेंजिबल इन्वेस्टमेंट्स की बात है, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है, कोई भी आपको इसमें अलग से नहीं सिखा सकता, कोई रिसोर्स नहीं है। इंटेंजिबल का मतलब पता होना चाहिए, नहीं पता तो हिंदी में पढ़ लो, पता है तो क्वेश्चन सॉल्व करो, प्लस टू लो, आगे बढ़ो। इसके बाद फिर से another question, another Mrinal master class.
एज इट इज़ मैंशनड है कि फिफ्टींथ फाइनेंशियल कमीशन ने जो हॉरिजॉन्टल डिफरेंसेस डिस्ट्रीब्यूशन पे बात करी है वो क्या क्या उसमें आपको मिल जाएगा। सीधे सीधे आप सॉल्व कर सकते हैं। कई बार याद नहीं रहता है तो यहीं पे आपकी इफेक्टिव रीडिंग काम आती है, that helps you a lot. Infrastructure के ऊपर बात हो रही है, इनमें से कितने U N O P S sustainable investment in infrastructure innovation S three I की बात है। मुश्किल सवाल है यार, इसको आंसर करना मुश्किल होता है अगर आपने करंट अफेयर्स में कहीं नहीं पढ़ा है तो। लेकिन हाँ, आप इसको देख के समझ सकते हो कि यार कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं कि जो सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट हो सकती हैं। अब देखो इसमें हाउसिंग, ट्रांसपोर्ट और रिन्यूएबल एनर्जी, ये तीनों की तीनों कहीं ना कहीं अर्बनाइजेशन से लिंक्ड है, लेकिन हेल्थ केयर जो है अर्बनाइजेशन की बात है बट वो दोनों केसेस की है। तो यहाँ पर ऑड वन आउट से भी आप कुछ लगाने की कोशिश कर सकते हो, लेकिन डायरेक्टली आंसर कर पाना मुश्किल है थोड़ा।